चीन, अमेरिका, भारत और रूस जैसे ताकतवर देशों की सूची में शामिल है। बता दें कि चीन ने खुद को पिछले कुछ दशकों में और भी मजबूत किया है, चाहे वो सेक्टर डिफेंस का हो, इकोनॉमी का हो या कुछ और, हर सेक्टर में चीन ने खुद को आगे बढ़ाया है। दोस्तों, बड़े-बड़े देश, खासकर ताकतवर देश, हमेशा खुद को अपग्रेड करने के लिए एक रेस में बने रहते हैं। हमेशा नई तकनीकों के साथ ये देश हर क्षेत्र में टॉप पर रहने की कोशिश में जुटे रहते हैं। हाल ही में दुनिया ने सऊदी अरब के मेगा प्रोजेक्ट्स के बारे में जाना, जिसने सबको हैरान भी किया, तो दूसरी ओर सऊदी अरब के इस कदम की तारीफ भी की गई। दोस्तों, ठीक उसी तरह चीन भी अपने कई मेगा प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहा है, जिससे तरक्की की ओर चीन की रफ्तार और बढ़ेगी। तो चलिए आज के इस आर्टिकल के माध्यम से हम चीन के कुछ मेगा प्रोजेक्ट्स के बारे में जानते हैं, जिस पर चीन फिलहाल कम कर रहा है या फिर किसी प्रोजेक्ट पर काम किया जाना है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि जिस तरह से बाकी देशों में सरकार की प्रोजेक्ट्स पर देश की जनता दो भागों में बंटी रहती है, ठीक उसी तरह चीन के साथ भी ऐसा ही हो रहा है। जी हां, चीन की कुछ जनता चीन के इस मेगा प्रोजेक्ट्स को सही ठहरा रही है, तो कुछ कह रही है कि ये पैसों के बर्बादी है। खैर, किसी भी देश को आगे बढ़ाने के लिए मौजूदा समय के हिसाब से कदम से कदम मिलाकर चलना पड़ता है। जैसे उदाहरण के लिए अंतरिक्ष मिशन के लिए सबसे पहले अमेरिका, रूस जैसे देश एक्सपेरिमेंट करते थे, लेकिन आज चीन और भारत जैसे देश भी अपने अंतरिक्ष मिशनों में इजाफा कर रहे हैं। बता दें कि इस तरह से किसी भी देश की ताकत का, समृद्धि का पता चलता है। दोस्तों, बता दें कि अमेरिका फिर से चांद पर इंसानी मिशन की तैयारी में है, साथ ही चीन भी अगले 10 वर्षों में अंतरिक्ष के क्षेत्र में खुद को और आगे बढ़ाने के लिए कई मिशन करने वाला है। खैर, हम आज के इस आर्टिकल में चीन के मेगा प्रोजेक्ट्स के बारे में जानने वाले हैं, इसलिए आइए अब चीन के मेगा प्रोजेक्ट्स के बारे में जानते हैं। एक, दक्षिण उत्तर जल अंतरण परियोजना। दोस्तों, चीन अपने दक्षिण उत्तर जल अंतरण परियोजना के बारे में 1950 के दशक से ही चर्चा कर रहा था। हालांकि सरकार की इस योजना के बारे में जनता को पहले पता नहीं था। वो ये भी नहीं जान रही थी कि चीन इस परियोजना के तहत कितना निवेश करने वाली है। बता दें कि इस जल अंतरण परियोजना के तहत दक्षिण में यांगत्ज़ी नदी से तीन नहरों के माध्यम से सालाना दर्जनों अरब घन मीटर पानी को उत्तरी क्षेत्रों में मोड़ने की एक बड़ी योजना है। कुछ रिपोर्टर्स के अकॉर्डिंग चीन इस योजना पर लगभग 500 बिलियन युआन निवेश कर रही है। इस योजना से जुड़ी खबरों के अनुसार साल 2002 में ही चीन ने पूर्वी मार्ग और केंद्रीय मार्ग के पहले चरण के निर्माण को मंजूरी दे दी थी और लगभग लगभग ये परियोजना पूरी होने के कगार पर है। बता दें कि परियोजना के तहत पूर्वी नहर ऐतिहासिक ग्रैंड कैनाल की दिशा का अनुसरण करती है और जियांगसू, शेडोंग और हुबेई प्रांतों से होकर गुजरती है। दोस्तों, हुबेई के केंद्रीय प्रांत में यांको जलाशय से शुरू होती है, जबकि पश्चिमी नहर बायन हर पर्वत के पास यांगत्जी नदी की तीन सहायक नदियों से शुरू होती है और किंघई, गांसू, शांक्सी प्रांतों से होकर गुजरती है। दोस्तों, प्रोजेक्ट के तहत पहले ही पूर्वी मार्ग खोले जाने के बाद से लगभग उनचालीस पॉइंट नौ बिलियन क्यूबिक मीटर पानी को मोड़ दिया गया है। बता दें कि डेंजियांगकौ जलाशय के पास और केंद्रीय मार्ग के किनारे रहने वाले लगभग तीन लाख तेईस हजार लोगों को इस प्रोजेक्ट के कारण स्थानांतरित होने पर मजबूर होना पड़ा। दो, यारलुंग जंगपो नदी बाँध। दोस्तों, भारत में जो नदी ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जाना जाता है, उसे ही चीन में यारलुंग जंगपो नदी कहते हैं। बता दें कि चीन नदी के निचले इलाकों पर एक जल विद्युत बाँध बनाने की योजना में है। एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग नदी के ग्रेट बेंड क्षेत्र में लगभग 70 मिलियन किलोवाट उत्पादन करने की क्षमता है, जो Three Gorges hydro power station की क्षमता से तीन गुना है। हालाँकि चीन की यह परियोजना अभी अपने शुरुआती चरण में ही है, लेकिन कई देशों के लिए चीन की यह परियोजना चिंता का सबब बनी हुई है कि कहीं चीन इसे कहीं हथियार के तौर पर इस्तेमाल न करें। बता दें कि एनडीआरसी की राष्ट्रीय विकास योजना में यह स्पष्ट रूप से उल्लेख किया गया है कि नदी की निचली पहुँच पर चीन जल विद्युत विकास शुरू करेगा। Three, Yantai Dalian under sea tunnel. दोस्तों, पूर्वी शहर यंताई और उत्तर में डालियान के बीच प्रस्तावित टनल इंग्लैंड और फ्रांस के बीच चैनल टनल की लंबाई से दोगुनी है। जी हाँ, चीन में बोहाई सागर के नीचे लगभग 90 किलोमीटर तक यह टनल फैली हुई है। बता दें कि इस परियोजना के तहत चीन अपनी ट्रेन यात्रा को पाँच घंटे से घटकर आधे घंटे तक कर सकेगा। हालाँकि चीन की यह प्रोजेक्ट अभी की नहीं है। जी हाँ, इस प्रोजेक्ट पर पहली बार 1990 के दशक की शुरुआत में ही विचार किया गया था, लेकिन इसकी व्यवहार्यता पर सवाल उठने के कारण इस प्रोजेक्ट पर काम शुरू न हो सका। और फिर 2014 में केंद्र सरकार द्वारा पूर्वोत्तर चीन को पुनर्जीवित करने की योजना में इसे शामिल करने के बाद प्रमुखता मिली। और अब कुछ ऐसे संकेत मिले हैं जिसके आधार पर यह कहा जा रहा है कि यह प्रोजेक्ट आगे बढ़ सकती है। बता दें कि इस प्रोजेक्ट के तहत यंताई शहर के एक जिले पेंगलाई के हाई स्पीड रेलवे स्टेशन ने क्रॉस बोहाई कनेक्शन की तैयारी की है। Four, Taiwan strait tunnel. दोस्तों, ताइवान स्ट्रेट टनल प्रोजेक्ट को फरवरी 2021 में ही राज्य परिषद द्वारा 2021-35 परिवहन नेटवर्क विकास योजना में हाई स्पीड रेलवे के फूजो ताइपे खंड को शामिल किया गया था। बता दें कि प्रोजेक्ट के तहत 126 किलोमीटर लंबी समुद्री टनल बनाने की योजना है, जिसमें राज्य के स्वामित्व वाली चीन रेलवे इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन द्वारा आयोजित एक अध्ययन और कई शैक्षणिक चर्चाओं और व्यवहार्यताओं अध्ययनों का विषय शामिल है। दोस्तों, इससे पहले टनल को बीजिंग ताइपे एक्सप्रेसवे के हिस्से के रूप में प्रस्तावित किया गया था, जो पूरा होने पर मुख्य भूमि को ताइवान से जोड़ देता, लेकिन बाद में रेलवे विकास योजना में चीन ने इसे शामिल किया। Five, Sichuan Tibet railway.
दोस्तों, सिचुआन प्रांत की राजधानी चेंगदू और तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र की राजधानी ल्हासा को जोड़ने के साथ यहाँ तक की यात्रा को लगभग 36 घंटे से घटाकर 13 घंटे तक करने के लिए चीन ने इस परियोजना पर काम करना शुरू किया है। बता दें कि 2006 में किंग हाई के साथ कनेक्शन शुरू होने के बाद सिचुआन तिब्बत रेलवे तिब्बत और आंतरिक प्रांतों के बीच ये दूसरा रेल लिंक होगा। इस प्रोजेक्ट के तहत एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ये बताया गया है कि लगभग तीन सौ उनास आठ बिलियन युआन का निवेश चीनी सरकार करेगी और उम्मीद है कि यह प्रोजेक्ट 2026 तक पूरा हो जाएगी। दोस्तों 2018 में ही चेंगदू और सिचुआन प्रांत में यान शहर को जोड़ने वाला खंड खोला गया था और तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र में निंगची और ल्हासा के बीच 435 किलोमीटर का खंड जून में खोला गया था। शेष 1011 किलोमीटर का निर्माण टनल और पुलों का उपयोग करके किया जाएगा और 9000 फीट से अधिक की ऊंचाई वाले क्षेत्र से होकर यात्रा की जाएगी। तो दोस्तों, ये है चीन के कुछ मेगा प्रोजेक्ट्स जिस पर अमेरिका सहित पूरी दुनिया के देशों की नजर है। जिस तरह से सऊदी अरब अपने मेगा प्रोजेक्ट्स के तहत टूरिस्ट सेक्टर को अट्रैक्ट करने के लिए काम कर रही है, ठीक उसी तरह चीन भी अपने इन मेगा प्रोजेक्ट्स के तहत देश की व्यवस्था को और सुविधाजनक बनाने के लिए काम कर रही है। बता दें कि हाल ही में भारत मालदीव लक्षद्वीप विवाद के बाद भारत ने भी लक्षद्वीप में कई बड़े प्रोजेक्ट्स के सेटअप के लिए एक संकेत दे दिया है। खैर, इस आर्टिकल में चीन के मेगा प्रोजेक्ट्स की बात हो रही है तो जाहिर है कि चीन के इतने बड़े प्रोजेक्ट्स पर बाकी देशों का ध्यान जाना लाजिमी है। तो देखते हैं कि चीन के ये प्रोजेक्ट्स कब तक पूरे होते हैं। फिलहाल आज के आर्टिकल में इतना ही, मिलते हैं अगली आर्टिकल के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।